हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel Dhawan study point के अंदर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका UP triple S C PET का जो एग्जाम था वो कंडक्ट हो गया था और उसकी आंसर की भी आपकी जारी हो गई थी और I hope सभी ने आपकी आंसर की यहाँ पर चेक कर ली होगी। और आपके जो रोमार्क्स जो भी यहाँ पर स्टूडेंट के आ रहे हैं मेरे पास में, जो भी हम लोगों ने स्टूडेंट से सर्वे करवाया था, ठीक है, फेसबुक ग्रुप पर, चैनल, टेलीग्राम चैनल पर, तो उस पर आपके कितने आपके रो मार्क्स आ रहे हैं और कितना आपका यहाँ पर सेफ स्कोर होने वाला है, इस वीडियो में लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आने वाली कोई भी अपडेट आती है, चाहे वो किसी भी जॉब से रिलेटेड हो, चाहे आपकी कोई भी आपका रिजल्ट आता हो, चाहे फिर आपको कोई भी आपको कंटेंट आपको चाहिए होता है, तो सब कुछ आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो देखिए हम लोग शुरू करते हैं हमारे वीडियो को। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो आपका पीईटी एग्जाम हुआ था उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके जो एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसके अंदर यहाँ पर कम से कम मान के चलते हैं तो 16 से 17 के आसपास, 16 से 17 लाख के आसपास यहाँ पर आपकी रही थी अटेंडेंस आपकी, मतलब इतने स्टूडेंट ने यहाँ पर आपका एग्जाम दिया था यहाँ पर। तो इतने स्टूडेंट ने अगर यहाँ पर एग्जाम दिया था, ठीक है, तो और अगर हम बात करते हैं पीईटी के अंदर कितने स्टूडेंट जो है वो क्वालिफाई की जाएंगे, हम बात कर रहे हैं यूपी ट्रिपल एस सी की, ठीक है। तो इसके अंदर कितने स्टूडेंट आप मान के चलें कि यहाँ पर एक से एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में स्टूडेंट को यहाँ पर क्वालिफाई किया जाएगा अभी, ठीक है। पीईटी के लिए हम बात करते हैं तो एक से डेढ़ लाख के बीच में स्टूडेंट को यहाँ पर क्वालिफाई किया जाएगा। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जब स्टूडेंट जो है वो पेपर देकर आया था तो स्टूडेंट के एवरेज अटेम्प्ट कितने रहते, मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर आपकी दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, तो पहली शिफ्ट बोल रहे कि पहली पारी और सेकंड पारी के अंदर बोल रहे थे कि सेकंड पारी वाला पेपर थोड़ा टफ आया था, ठीक है, ऐसा बोला गया था, लेकिन वो बात की बात है। लेकिन हम लोग बात करते हैं एक बार एवरेज अटेम्प्ट की। तो स्टूडेंट जब पेपर आया था तो एवरेज जो स्टूडेंट के अटेम्प्ट थे वो सभी के सभी बात करता हूँ तो 75 प्लस थे भाई। अगर हम बात करते हैं एवरेज अटेम्प्ट की, वो सभी स्टूडेंट के ज़्यादातर के सभी के 75 प्लस अटेम्प्ट करके आए थे। अब वो नेगेटिव करके आए या फिर पॉजिटिव करके आए वो तो बात की बातें हैं, लेकिन इनके जो एवरेज अटेम्प्ट थे वो ये थे। और जैसे ही हम लोग बात करते हैं आपकी आंसर की जारी हुई थी, जैसे ही आपकी यहाँ पर आंसर की जारी हुई थी, जो स्टूडेंट यहाँ पर 90 के आसपास करके आया था या 85 प्लस करके आया था, वो सारे के सारे स्टूडेंट के हम अगर डेटा देखें तो वो सब के सब पचपन से इस पैंसठ के बीच में अटके पड़े हैं सारे के सारे। 85 से 90, 95 तक जो भी स्टूडेंट एग्जाम में क्वेश्चन करके आया था सौ में से, ठीक है, उनका जो अभी रो स्कोर यहाँ पर आ रहा है स्टूडेंट का वो पचपन से पैंसठ के बीच में आ रहा है, आप चेक कर पाएंगे आराम से। और ये बात कर रहा हूँ मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ, ठीक है। हो सकता है किसी स्टूडेंट के 70 प्लस भी आ रहे हैं, किसी के 75 भी आ रहे होंगे, किसी किसी के यहाँ पर 50 से कम भी आ रहे होंगे, लेकिन ये एवरेज स्कोर है कि 55 से पैंसठ के बीच में ही आपका जो स्कोर है वो अटक रहा है। अब आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो इस 55 से पैंसठ के बीच में ही रहेगी। ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अभी जो सभी कैटेगरी हम लोग बात कर रहे हैं, तो यानी कि कोई सी भी कैटेगरी हो आपकी इसके बीच में ही वेरी करेगी। हाँ, अगर हम लोग यहाँ पर एससी और एसटी को छोड़ देते हैं तो ठीक है, इनकी कट ऑफ थोड़ी सी कम रहती है, एससी और एसटी को छोड़ देते हैं तो बाकी कट ऑफ जो है वो पचपन से पैंसठ के बीच में आपके यहाँ पर घूमने वाली है, ठीक है। अगर हम लोग इसको पूरा डिफाइन करते हैं सही से क्लियर में, तो देखिए, और ऐसा होता भी है, देखो नेगेटिव मार्किंग जहाँ भी होती है वहाँ पर स्टूडेंट क्या करते हैं, क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करके आ जाते हैं, लेकिन जब उनकी आंसर की आती है तब हमें पता लगता है कि हमने जो है ये क्वेश्चन था हमें आता था, लेकिन फिर भी हमने इसमें गलत कर दिया, ठीक है। या फिर आप जैसे कोई भी क्वेश्चन करते हैं आप लोग तो उसमें हमें पता ही नहीं पड़ता हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन फिर भी हम सोचते हैं कि ये ऑप्शन आपका हो सकता है और वो हो सकता है, लेकिन वो आंसर उसका नहीं होता है, ठीक है। तो नेगेटिव आपके यहाँ पर हो जाते हैं, आप नहीं चाहते करना लेकिन फिर भी हो जाते हैं, ठीक है। आपने अटेम्प्ट करे मान लीजिए 85 प्लस और फिर आपके यहाँ पर 20-25 आपके नेगेटिव हो गए, तो नंबर बचते ही कितने आपके, ठीक है, नेगेटिव से पहले, इसलिए जो आता है उतने आप लोग करके आया करो, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर रो स्कोर की, देखो अगर आपका जो भी सेफ रहेगा सेफ स्कोर, ये हम बात कर रहे हैं रो स्कोर की। रो स्कोर मतलब जो आपके आंसर की से यहाँ पर मैच हो रहा है, ठीक है। और वीडियो के एंड में हम लोग बात भी करेंगे कि आपका रिजल्ट जो है वो कब तक आ सकता है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे एक बार। तो अगर आप यहाँ पर जनरल कैटेगरी से, मैंने आपको पहले बताया था, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपके रो स्कोर होने चाहिए कम से कम, देखिए एक बार सिक्सटी के आसपास, ठीक है। सिक्सटी से मान सकते हैं आप, मतलब सिक्सटी के आसपास ही आपका टेकेगा, हो सकता है आपके फिफ्टी नाइन हो जाए, सिक्सटी हो जाए, या सिक्सटी वन से सिक्सटी टू हो जाए, ठीक है। यानी कि अगर हम इसका अगर हम एक डेटा लेते हैं तो फिफ्टी एट से आप कह सकते हैं सिक्सटी टू के आसपास आपका जो है रो स्कोर अगर आपका बन रहा है तो आप बिल्कुल यहाँ पर सेफ हैं, ठीक है। यानी कि इसके बीच में आपका स्कोर रहेगा, हो सकता है एक दो दो नंबर आपके ऊपर नीचे हो जाए, बाकी इसके बीच में आपका स्कोर रहने वाला है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस की, इन दोनों की कट ऑफ जो है आसपास सेम ही रहती है। तो अगर हम इनकी बात करते हैं तो अगर आपका स्कोर यहाँ पर पचपन के आसपास बन रहा है भाई, पचपन से अट्ठावन के बीच में अगर आपके रो मार्क्स यहाँ पर आ रहे हैं आंसर की से कट पिट करके, तो आप लोग आराम से जो है तैयारी कर सकते हैं लेखपाल के लिए जो भी आपकी वैकेंसी आती है। और ध्यान रखना, अगर आपको लगता है कि मेरे कट ऑफ नहीं निकलेगी और बाद में अगर कट ऑफ निकल जाती है तो आप लोग जो लेखपाल वैकेंसी इससे भी हाथ धो बैठोगे। वैकेंसी वैसे ही बहुत कम आती है, बेरोजगारी वैसे ही बढ़ रही है, तो आप लोग इस मौके को मत जाने देना अपने हाथ से लेखपाल की भर्ती को, ठीक है। देखिए अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एससी की कैटेगरी की बात करते हैं तो एससी कैटेगरी वाले जो है यहाँ पर 50 नंबर के आसपास बिल्कुल यहाँ पर सेफ रहेंगे भाई, ठीक है। 50 से बावन के आसपास जो है स्टूडेंट यहाँ पर सेफ रहेंगे। और अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करते हैं तो कम से कम आपके नंबर जो होने चाहिए वो 46 से कम से कम 48 के आसपास आपके बनने चाहिए, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर रो स्कोर है, सेफ स्कोर, और ये नंबर आपके बढ़ सकते हैं अगर आपका नॉर्मलाइजेशन होता है और उसमें नंबर अगर इंक्रीज होते हैं तो आपका ये जो रो स्कोर है यहाँ पर, ठीक है, ये सेफ स्कोर आपका यहाँ पर चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये अभी आपका रो स्कोर है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपका डिपेंड कर सकता है, ठीक है। आपकी जो कट ऑफ है वो डिपेंड करेगी आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। मैं पहले कह देता हूँ आफ्टर नॉर्मलाइजेशन जो है आपकी वो कट ऑफ यहाँ पर डिक्लेयर की जाती है, तो इस पर ये थोड़ा सा डिपेंड करेगा, ठीक है। अब जितने आपके रो मार्क्स बढ़ेंगे आपके, ठीक है, जितने भी आपके नंबर बढ़ेंगे वो कट ऑफ पर यहाँ पर इफेक्ट पड़ जाएगा उसका, ठीक है। तो जिनके भी इतने मार्क्स बन रहे हैं वो आराम से तैयारी कर सकते हैं। और काफ़ी चैनल पर आपको देखेंगे, काफ़ी चैनल पर आपको ये मिल जाएगा कि आपका सिलेक्शन जो है वो चालीस पर भी जाएगा, काफ़ी चैनल वाले हैं जो बोल देते हैं कि जिनका भी 40 प्लस है, जिनका भी 45 प्लस है, उनका भी यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये चीज़ सरासर गलत है, ठीक है, क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ लाख के आसपास स्टूडेंट चाहिए और वो आराम से इतने मिल जाएंगे आराम से, ठीक है, वो आराम से पचास पचपन के आसपास वाले स्टूडेंट मिल जाएंगे उन्हें आराम से। तो ये चालीस वाले पैंतालीस वाले बिल्कुल गलत है, इन पर बिल्कुल कट ऑफ आपकी क्लियर नहीं होगी। आप लोग अगली जो पीईटी होगा उसकी आप लोग तैयारी करें, ठीक है, अपना टाइम वेस्ट ना करें। और जिनका भी लगता है हो जाएगा क्लियर, जिनके नंबर अच्छे आ रहे हैं वो आराम से लेखपाल की तैयारी करें बिल्कुल, ठीक है, लेखपाल की तैयारी कर सकते हैं आप लोग। और रही बात अगर आपके पीईटी के रिजल्ट की, तो वो आपका जल्दी यहाँ पर आने वाला ही है, ठीक है। आने वाला का मतलब है कि हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट है वो या तो वो सितंबर के एंड तक आ जाएगा, इस महीने के एंड तक, वरना अक्टूबर के स्टार्टिंग में तो आपका आना ही है। हो सकता है पहले भी आपका आ सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है कि सितंबर के एंड से पहले तो क्या आएगा रिजल्ट आपका, ठीक है। तो बस आप लोग अपनी तैयारी करते रहो। अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, okay, thank you so much.